हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम इस वीडियो में बहुत बड़ा धमाका होने वाला है क्योंकि सीटी एग्जाम है वो नज़दीक है और अब आपको थ्योरी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। हम जो क्वेश्चन बता रहे हैं वो क्वेश्चन आपको पढ़ने होंगे। इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखना। आज का पहला क्वेश्चन है, जोधपुर का प्राचीन नाम क्या है? जोधपुर का दोस्तों प्राचीन नाम क्या है? तो एक नंबर है मेदपाट, दो नंबर विराट, तीन नंबर माध्यमिका और चार नंबर है मरुभूमि। तो इसका सही आंसर है जोधपुर का प्राचीन नाम हो जाएगा मरुभूमि। मरुभूमि है वो जोधपुर का प्राचीन नाम है। डी ऑप्शन इसका सही होगा, चार नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। अगला है राठ क्षेत्र किस जिले में है? राठ क्षेत्र वो किस जिले में है? एक नंबर बीकानेर में, दो नंबर उदयपुर में, तीन नंबर अलवर में और चार नंबर है बीकानेर में। तो इसका सही जो आंसर है ना वो है अलवर, क्योंकि राठ क्षेत्र है वो अलवर जिले के अंदर है, तो अलवर इसका सही आंसर होगा। तीन नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। अगला है ओरिएंटल रिसर्च इंस्टीट्यूट किस जिले में है? ओरिएंटल रिसर्च इंस्टीट्यूट है वो किस जिले में है? एक नंबर अजमेर, दो नंबर बीकानेर, तीन नंबर जयपुर और चार नंबर है जोधपुर। बात करें इसका सही आंसर की तो जोधपुर होगा। ओरिएंटल रिसर्च इंस्टीट्यूट है वो जोधपुर जिले में है। चार नंबर ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है राजस्थान राज्य उपभोक्ता संरक्षण आयोग का गठन कब किया गया था? इंपॉर्टेंट भी है, कई बार एग्जाम के अंदर भी पूछा गया है। तो राजस्थान राज्य उपभोक्ता संरक्षण आयोग है उसका गठन कब किया गया था? एक नंबर तेरह जुलाई उन्नीस सौ छियासी, दो नंबर है दो अक्टूबर उन्नीस सौ छियासी और तीन नंबर है एक जनवरी उन्नीस सौ अट्ठासी और चार नंबर है छब्बीस मई उन्नीस सौ अट्ठासी। तो इसका सही आंसर है छब्बीस मई उन्नीस सौ अट्ठासी को है ना राजस्थान राज्य उपभोक्ता संरक्षण आयोग का गठन किया गया है। ये आपको याद रखना है, छब्बीस मई उन्नीस सौ अट्ठासी। चार नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है राजस्थान मंत्रिपरिषद में मंत्रियों की अधिकतम संख्या हो सकती है। इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में भी पूछा गया है कि राजस्थान के अंदर जो मंत्रिपरिषद है उसमें मंत्रियों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है। एक नंबर बीस, दो नंबर पच्चीस, तीन नंबर तीस और चार नंबर है पैंतीस। तो मंत्रियों की संख्या मंत्रिपरिषद में तीस हो सकती है अधिकतम। तीन नंबर ऑप्शन इसका सही होगा तीस। अगला है राजस्थान का प्रवेश द्वार व पूर्वी द्वार कहलाता है। राजस्थान के अंदर जो प्रवेश द्वार है या पूर्वी द्वार किस जिले को कहते हैं? एक नंबर अलवर, दो नंबर भरतपुर, तीन नंबर धौलपुर और चार नंबर है करौली। तो इसका सही आंसर है भरतपुर जिले को राजस्थान का प्रवेश द्वार या पूर्वी द्वार भी बोला जाता है। और भरतपुर को आप ध्यान रखिए ये पूर्वी में है और अगर यूपी से राजस्थान में आना है तो भरतपुर जिले के अंदर आएंगे सबसे पहले, तो प्रवेश द्वार भी भरतपुर हो गया। अगला है अठारह सौ उनतीस में राजस्थान के लिए राजस्थान नामकरण किसने अपनी प्रसिद्ध कृति में किया था? अठारह सौ उनतीस की बात है, राजस्थान के लिए राजस्थान जो नाम है ये अपनी जो प्रसिद्ध जो कृति बुक थी उसमें किसने आ, नाम है वो लिया था राजस्थान। तो एक नंबर है कर्नल जेम्स टोड ने, दो नंबर जॉर्ज थॉमस ने, तीन नंबर मैक्स मुलर और चार नंबर है वी एन स्मिथ। तो इसका सही आंसर है कर्नल जेम्स टोड ने अठारह सौ उनतीस के अंदर है वो राजस्थान के लिए राजस्थान नामकरण है वो अपनी जो प्रसिद्ध बुक थी उसके अंदर इसका वर्णन किया था राजस्थान नाम से कर्नल जेम्स टोड ने। एक नंबर ऑप्शन इसका सही होगा।
अगला है राज्य महाधिवक्ता व राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष व सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? राज्य महाधिवक्ता होता है, राज्य लोक सेवा आयोग है, उसके जो अध्यक्ष है, सदस्य है, उनकी नियुक्ति कौन करता है? तो एक नंबर मुख्यमंत्री, दो नंबर राज्यपाल, तीन नंबर मुख्य न्यायाधीश और चार नंबर है विधानसभा अध्यक्ष। तो इसका सही आंसर है दोस्तों राज्यपाल, न कि मुख्यमंत्री करता है। आरपीएससी है, राज्य महाधिवक्ता है, ये जो सदस्य है आरपीएससी के अंदर, उन सभी के जो नियुक्ति है वो राज्यपाल करता है और वो भी अगर राष्ट्रपति चाहता है तो उसके हिसाब से भी हो सकता है। तो दो नंबर ऑप्शन सही होगा राज्यपाल। अगला है अहिछत्रपुर का वर्तमान नाम क्या है? कई बार एग्जाम में भी पूछा गया है। अहिछत्रपुर नाम ही ऐसा है कि आप कंफ्यूज हो जाते हैं एग्जाम के अंदर। तो अहिछत्रपुर नाम वर्तमान में कौन से जिले का नाम है? तो एक नंबर बीकानेर का, दो नंबर है जयपुर, तीन नंबर है नागौर और चार नंबर है तारागढ़। तो अहिछत्रपुर का जो वर्तमान नाम है वो है नागौर, यानी नागौर का पुराना नाम क्या है? अहिछत्रपुर है। तो ये तीन नंबर ऑप्शन सही होगा नागौर। अगला जो क्वेश्चन है वो है किस राज्य में तीनों सर्वोच्च संवैधानिक पद एक समय महिला के पास थे? यानी ऐसा कौन सा राज्य है जिसके अंदर जो सर्वोच्च संवैधानिक पद है ना वो सिर्फ महिला के पास में थी। तो एक नंबर राजस्थान, दो नंबर उत्तर प्रदेश, तीन नंबर आसाम और चार नंबर है केरल। तो बात करें अपने राजस्थान की, राजस्थान के अंदर एक बार ऐसा भी समय आया था कि जो सर्वोच्च संवैधानिक जो राजनीतिक पद है वो सर्वाधिक महिलाएं थी, यानी लगभग पद के ऊपर महिलाएं थी, तीनों पद है जो टॉप के उसमें महिलाएं थी, वो भी राजस्थान के अंदर। एक नंबर ऑप्शन सही है राजस्थान। अगला क्वेश्चन है राजस्थान में सर्वोदयी आंदोलन के प्रणेता कौन थे? एक है सर्वोदयी आंदोलन, याद रखिए बहुत सारे आंदोलन में थे, बाकी सर्वोदयी आंदोलन याद रखना है आपको। तो उसके प्रणेता कौन है? एक नंबर गोकुल भाई भट्ट, दो नंबर सिद्धराज टड्डा और तीन नंबर है जमुनालाल बजाज और चार नंबर है गोकुल लाल आसवा। इसका सही आंसर है सिद्धराज टड्डा, जो सर्वोदयी आंदोलन के प्रणेता थे। दो नंबर ऑप्शन सही होगा सिद्धराज टड्डा। अगला है भारतीय थल सेना की 15 अगस्त 2005 से नवगठित सातवीं कमान दक्षिणी पश्चिमी कमान का मुख्यालय कहाँ पर है? तो एक नंबर जयपुर, दो नंबर जोधपुर, तीन नंबर गंगानगर और चार नंबर है बीकानेर। तो इसका सही आंसर है जयपुर। भारतीय थल सेना है उसकी 15 अगस्त 2005 से नवगठित सातवीं कमान दक्षिणी पश्चिमी कमान का मुख्यालय जयपुर जिले के अंदर है। जो भी भारतीय थल सेना है उसका जो सातवीं कमान है ना उसका मुख्यालय है जयपुर में। एक नंबर ऑप्शन सही होगा। अगला क्वेश्चन है मैग्सेसे पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम राजस्थानी महिला कौन है? तो एक नंबर है जानकी देवी बजाज, दो नंबर है रतन शास्त्री, तीन नंबर है अरुणा रॉय और चार नंबर है गिरिजा व्यास। इसका सही आंसर है दोस्तों अरुणा रॉय है, वो मैग्सेसे पुरस्कार प्राप्त करने वाली राजस्थान की प्रथम महिला है। तीन नंबर ऑप्शन सही होगा अरुणा रॉय। अगला क्वेश्चन है राजस्थान की प्रथम व एकमात्र महिला कौन है जिन्हें पद्मश्री व पद्म भूषण दोनों से सम्मानित किया गया था? राजस्थान की पहली एक ऐसी महिला है जिन्हें पद्मश्री भी मिला है और पद्म भूषण दोनों मिले हैं, तो वो है श्रीमती जानकी देवी, सॉरी श्रीमती रतन शास्त्री, रतन शास्त्री हैं। तो एक नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। अगला जो क्वेश्चन है वो निम्न में से कौन सा युग्म असंगत है? एक पद्म भूषण पद्म भूषण से सम्मानित प्रथम पुरुष है कंवर सेन, और दो नंबर है पद्म विभूषण से सम्मानित प्रथम पुरुष है घनश्याम दास बिरला, और तीन नंबर है परमवीर चक्र विजेता प्रथम व्यक्ति मेजर पीरू सिंह, और चार नंबर है अशोक चक्र विजेता प्रथम व्यक्ति मूल सिंह। तो इसका जो असंगत है वो है अशोक चक्र विजेता प्रथम व्यक्ति मूल सिंह नहीं है। अगला जो क्वेश्चन है उससे पहले अशोक चक्र की बात करें तो अशोक चक्र प्राप्त करने वाले पहले राजस्थानी सैनिक हवलदार शंभू सिंह थे। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के कौन से चिकित्सक कृत्रिम पैर के जनक कहे जाते हैं? कृत्रिम पैर के जनक कौन है? एक नंबर डॉक्टर पी के सेठी, दो नंबर है डॉक्टर विमल सेठी, तीन नंबर डॉक्टर नारायण सेठी और चार नंबर है डॉक्टर सुनील सेठी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा डॉक्टर पी के सेठी, एक नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। अगला है, राजस्थान की राजभाषा कौन सी है? राजस्थान की राजभाषा कौन सी है? एक नंबर हिंदी, दो नंबर राजस्थानी, तीन नंबर मेवाड़ी और चार नंबर है मारवाड़ी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा हिंदी। राजस्थान की राजभाषा हिंदी है, एक नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, केसरिया बालम आओ नहीं पधारो हमारे देश क्या है? ये राजस्थान के अंदर क्या है? केसरिया बालम आओ नहीं पधारो हमारे देश। तो एक नंबर राज्य गीत है, दो नंबर राज्य लोकगीत है, तीन नंबर राज्य लोकनाट्य और चार नंबर राज्य नृत्य। तो इसका सही आंसर हो जाएगा राज्य गीत है। केसरिया बालम आओ नहीं पधारो हमारे देश, ये सबको पता है, राज्य गीत है, एक नंबर ऑप्शन सही होगा। अगला क्वेश्चन है, साल्वा प्रदेश कौन सा क्षेत्र कहलाता है? साल्वा प्रदेश कौन सा क्षेत्र है? एक नंबर दक्षिण पूर्वी पठारी प्रदेश, दो नंबर अलवर का इलाका और तीन नंबर है अरावली पर्वतीय प्रदेश और चार नंबर है जोधपुर का दक्षिणी कमान। तो इसका सही आंसर है अलवर का इलाका। साल्वा प्रदेश है वो अलवर का इलाका है, दो नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान का राज्य खेल कौन सा है? राजस्थान का राज्य खेल कौन सा है? एक नंबर हॉकी, दो नंबर कबड्डी, तीन नंबर कुश्ती और चार नंबर है बास्केटबॉल। तो बास्केटबॉल है वो राजस्थान का राज्य खेल है, चार नंबर ऑप्शन इसका सही होगा बास्केटबॉल। अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला भूमिगत परमाणु परीक्षण कहाँ पर हुआ था? सबको पता है पोखरण जैसलमेर में राजस्थान का पहला भूमिगत परमाणु परीक्षण हुआ था पोखरण जैसलमेर के अंदर, एक नंबर सही है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से असंगत युग्म कौन सा है? राजस्थान राज्य मंडल अजमेर में है और दूसरा राजस्थान उच्च न्यायालय का मुख्यालय जयपुर में है, तो ये गलत है। राजस्थान का उच्च न्यायालय है उसका मुख्यालय है वो जोधपुर में है और इसकी जो खंडपीठ है ना, पहले ये जयपुर में था, पहले जयपुर में था, लेकिन अब जो राजस्थान का उच्च न्यायालय है वो जोधपुर में है। जो पुरानी जो खंडपीठ है वो जयपुर में है, तो इसका दो नंबर असंगत है। बाकी तीसरा क्या है, राजस्थान लोक सेवा आयोग अजमेर में है और मुख्य मुख्यालय जो राज्य खान विभाग है उसका जो उदयपुर में है, राज्य खान विभाग। राजस्थान राज्य उच्च न्यायालय की मुख्य पीठ तो जोधपुर में है, लेकिन जो खंडपीठ है वो क्या कहाँ पर है, जयपुर में है। तो ये इसकी व्याख्या है। अगला क्वेश्चन है, राज्य का एकमात्र स्टॉक एक्सचेंज कहाँ पर है? स्टॉक एक्सचेंज कहाँ पर है? एक नंबर जोधपुर, दो नंबर बीकानेर, तीन नंबर कोटा और चार नंबर है जयपुर। तो इसका सही आंसर है जयपुर। जयपुर के अंदर स्टॉक एक्सचेंज है राजस्थान का।
चार नंबर ऑप्शन सही होगा जो जयपुर। अगला क्वेश्चन है, गंगानगर का प्राचीन नाम क्या है? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। गंगानगर का प्राचीन नाम क्या है? एक नंबर श्रीमाल, दो नंबर जयनगर और तीन नंबर गंगशहर और चार नंबर है रामनगर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा रामनगर। रामनगर है वो श्री गंगानगर का प्राचीन नाम है। चार नंबर ऑप्शन सही होगा रामनगर। दोस्तों आज के क्वेश्चन कैसे लगे कमेंट में जरूर बताना, साथ ही इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। सीईटी एग्जाम के लिए इसी चैनल पर आपको महत्वपूर्ण क्वेश्चन मिलते रहेंगे। चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना। Thanks for watching. आप।